जय हिंद दोस्तों, आज 22 मई 2022 है। dainik jagran के राष्ट्रीय संस्करण का कंप्लीट न्यूज एनालिसिस करेंगे। जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट न्यूज होता है उसी का डिस्कस मैं आपके साथ करता हूं। वीडियो देखना शुरू किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। और जिन लोगों ने टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया है जाकर के ज्वाइन कर लीजिएगा। Wisdom Education के नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए आज का दिन इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि आज के दिन यानी 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे मनाया जाता है। तो इसी दिन याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चन में पूछता है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस या बायोडाइवर्सिटी डे कब मनाया जाता है, तो आज ही के दिन यानी 22 मई को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। फर्स्ट पेज पे एक तो ये न्यूज़ है, इसको एक बार आप लोग देख सकते हैं। पेट्रोल लगभग 10 रुपये सस्ता हुआ और डीजल 7 रुपये सस्ती हुई है। अब देखिए यहाँ पे जो इस न्यूज़ को देखिएगा तो चूंकि ज्ञानवापी इशू वैसे भी देश भर में चर्चा है, तो यहाँ पे कुछ नहीं, बस एक संस्था के बारे में आपको पता होना चाहिए। इस संस्था का नाम है ASI, archaeological survey of India, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। कनिंघम के द्वारा बेसिकली इसकी शुरुआत किया गया था। ये जो टॉपिक है ये भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि माननीय राहुल गांधी जी हमारे विपक्ष के बड़े नेता हैं, कांग्रेस के सबसे बड़े नेता में से एक हैं। तो अभी एक समिट चल रहा है जो यूरोप में चल रहा है और लंदन में बेसिकली चल रहा है, आइडिया ऑफ इंडिया समिट। और आइडिया ऑफ इंडिया समिट में जितने भी विपक्षी दल के नेता हैं उसको बुलाया जा रहा है कि भारत का आइडिया क्या होना चाहिए। इस तरह से एक समिट हो रहा है, एनजीओ बेसिकली करवा रही है, सरकार नहीं करवा रही है। तो उसमें राहुल गांधी जी को भी बुलाया गया, बिहार के तेजस्वी यादव जी को भी बुलाया गया और अन्य विपक्ष के जो भी नेता थे उसको बुलाया गया। तो श्री राहुल गांधी जी ने कहा कि सरकार एरोगेंट हो गई है और इन भारत की विदेश नीति एरोगेंट हो गई। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट उन्होंने ये कहा कि भारत की विदेश नीति इम्पॉर्टेंट हो गई है। मैंने यूरोप आया है और यूरोप में जो भी मैं डिप्लोमेट से मिल रहा हूँ, अन्य देशों के डिप्लोमेट से मिल रहा हूँ, तो उनका कहना है कि भारत की वैदेशिक नीति या भारत की डिप्लोमेट जो है अब एरोगेंट हो गए हैं। देखिए ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है और इसका जवाब जो है हमारे देश के विदेश मंत्री जी ने दिया है। विदेश मंत्री जी ने कहा है कि हम एरोगेंट नहीं हैं, हमको अब कॉन्फिडेंस है। पहले यूरोप कुछ भी कमेंट करता था भारत पे, भारत खामोश रहता था या भारत उसको कॉन्ट्राडिक्ट करता था।
अमेरिका कोई भी कमेंट करता था भारत पे तो भारत या तो खामोश रहता था या उसको कॉन्ट्राडिक्ट करता था। जैसे आपको याद होगा कुछ दिन पहले अमेरिका में एक रिपोर्ट आया और उस रिपोर्ट में कहा गया कि हम भारत में हो रहे ह्यूमन राइट वायलेशन पे चिंतित हैं। तो भारत ने किसी तरह का कोई प्रतिक्रिया नहीं दिया। भारत ने ये नहीं कहा कि अमेरिका गलत बोल रहा है, भारत में ह्यूमन राइट का वायलेशन नहीं होता, इस तरह का स्टेटमेंट अमेरिका ने, भारत ने नहीं दिया। भारत ने सिंपल कहा है कि अगर आप हमारे ह्यूमन राइट वायलेशन पे चिंतित हैं, हमारे देश में जो ह्यूमन राइट वायलेशन होता है आपके अनुसार उस पर अगर आप चिंतित हैं तो अमेरिका में भी जो ह्यूमन राइट वायलेशन होता है उस पर भी भारत चिंतित है। अब देखिए इसको टिट फॉर टेट कहा जाता है कि आप हमारे देश में हो रहे ह्यूमन राइट वायलेशन पे चिंतित हैं तो हम भी अमेरिका में जो हो रहा है ह्यूमन राइट वायलेशन वहाँ पे चिंतित हैं। अमेरिका में गोरों का डोमिनेंस है और कालों पे अत्याचार होता है, ब्लैक लोगों पे अमेरिका में अत्याचार होता है। अगर आप अमेरिका के कैदी को देखिएगा तो 70% से अधिक अमेरिका में जो कैदी हैं वो ब्लैक लोग हैं, जबकि ब्लैक की संख्या अमेरिका में लगभग 20 से 30% ही है। सोच कर देखिए। तो इस तरह से अमेरिका के वायलेशन जो हो रहा है ह्यूमन राइट का, उसको कौन देखेगा? तो इस तरह का प्रश्न भारत ने उठाया और भारत इस पॉइंट पे है, इस जगह पे है कि इस तरह का प्रश्न को रेज कर सकता है। एक बार इसको भी देख लीजिए, चूँकि देखिए ये टॉपिक डेली चर्चा में चल रहा है तो डेली इसको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, बस इसमें कुछ पॉइंट आपको डेवलप कर लेना है। ज्ञानवापी इशू क्या है, उसका क्या सॉल्यूशन होना चाहिए, सरकार का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, धार्मिक संप्रदाय का अपना अपना क्या क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, ये सब बेसिक जानकारी आपको ज्ञात होनी चाहिए। पूर्वोत्तर के बारे में भी एक नोट आप लोग बना लीजिएगा, जैसे कि पूर्वोत्तर में आपने देखा होगा कि हाल में ही असम और मेघालय में जो 50 वर्ष पुराने विवाद चल रहे हैं उसको समाधान करने का प्रयास किया गया है और गृह मंत्री के हस्तक्षेप ही दोनों देशों, दोनों राज्यों के मुख्यमंत्री शामिल थे और उन्होंने विवाद को समाधान करने का प्रयास किया है या समाधान किया है इनफैक्ट। तो असम और मेघालय के बीच में विवाद को समाधान किया गया। इसी तरह से असम और अरुणाचल के बीच में विवाद है, उसको भी समझा सुलझाने का प्रयास किया जा रहा है, राइट। तो इसको एक बार आप इस रूप में देख लीजिएगा। बाकी असम जो है जितने भी स्टेट हैं नॉर्थ ईस्ट में जितने भी स्टेट हैं सभी से असम की सीमा लगती है। अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट पेज पे जो मैंने कमेंट किया था, माननीय श्री राहुल गांधी जी के स्टेटमेंट को काउंटर किया है हमारे देश के विदेश मंत्री श्री जयशंकर जी ने, तो उसी के बारे में यहाँ पे दिया हुआ।
अब देखिए एक इम्पॉर्टेंट जो समिट होने वाला है एक दो दिन में, आज 22 तारीख है, इनफैक्ट 23 और 24 को हमारे देश के प्रधानमंत्री जो है क्वाड ग्रुप के सम्मेलन में भाग लेंगे। क्वाड ग्रुप में मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा या टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा कि क्वाड आखिर क्या है और क्वाड की संरचना कैसे हुई है। 2007 के आसपास क्वाड की शुरुआत हुई थी, कैसे हुई थी, फिर क्वाड निष्क्रिय हो गया था। 2017 के बाद फिर से क्वाड का रिवाइव हुआ है। आखिर क्यों 2017 के बाद ही क्वाड का रिवाइव हुआ, क्यों 2007 से लेकर के क्वाड निष्क्रिय हो गई थी बाद में? तो इन सब बातों का जवाब मैंने उस वीडियो में डिटेल से दिया है, आप लोग उसको देख लीजिएगा। हमारे देश के पीएम माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी जापान की यात्रा पर 23 और 24 तारीख को होंगे, 23 और 24 मई को होंगे और वहाँ पे क्वाड समिट में वो पार्टिसिपेट करेंगे। तो उसके बाद जो भी डेवलपमेंट होगा, जो भी उसका आउटपुट होगा, वो हमारे लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट होगा। पहली बात, पंजाब में भूम पंजाब में मूंग खरीदेगी केंद्र सरकार, पंजाब से मूंग केंद्र सरकार खरीदेगी। एक बार इसको देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन इस तरह का जो चीज़ें हैं पेपर में अगर इसको पढ़िएगा तो थोड़ा सा डेवलपमेंट होता है, अपना खुद का डेवलपमेंट होता है, सोच डेवलपमेंट होता है। देखिए ये थोड़ा सा पॉलिटिकल है लेकिन इसको पढ़ सकते हैं। बाकी यहाँ पे जो है अयोध्या के बारे में भी चर्चा किया गया, मैं एक लिंक शेयर कर दूंगा, जिन लोगों ने हमारे अयोध्या पे वीडियो नहीं देखा जा करके देख लीजिएगा। जो ज्ञानवापी इशू है लगभग कुछ ना कुछ अयोध्या इशू से मिलता जुलता है, अयोध्या के बारे में भी आप लोग को जानकारी होनी चाहिए। देखिए कान फिल्म फेस्टिवल चल रहा है, कान फिल्म फेस्टिवल में भारत को विशेष तौर पे इनवाइट किया गया है। वहाँ पे जो है कुछ फिल्म का प्रसारण किया गया। हाँ, भारत को कंट्री ऑफ ऑनर के रूप में इनवाइट किया गया। तो वनडे एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकता है कि फ्रांस में चल रहे कान फिल्म फेस्टिवल में किस देश को कंट्री ऑफ ऑनर के रूप में इनवाइट किया गया, तो भारत को किया गया है। और साथ ही साथ बिहार से अगर आप हैं तो बिहार की एक धुनरी करके मूवी है, जिसको जो मैथिली मूवी है, जिसको कान फिल्म फेस्टिवल में दिखाया गया। तो ये सब बेसिक पॉइंट है जिसको याद रखिएगा, पीटी में तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
आयातित कोयले से मई में दोगुना होगा बिजली का उत्पादन। तो बिजली में स्कार्सिटी हमारे देश में होने वाली थी, चूँकि हम अपने बिजली का सेवेंटी से परसेंट से अधिक जो निर्भर है वो कोयला पर निर्भर है आज भी, और कोयला हमारे पास पर्याप्त मात्रा में नहीं है, हमें विदेश से आयात करना पड़ता है। तो इसलिए सरकार की लगातार प्रयास होता है कि सरकार रिन्यूएबल एनर्जी से अधिक से अधिक मात्रा में बिजली का उत्पादन कर सके। बहरहाल रिन्यूएबल एनर्जी से बिजली का उत्पादन करना इतना आसान नहीं है, और आसान अगर है भी तो टाइम टेकिंग प्रोसेस है। शायद 2030 के बाद हम रिन्यूएबल एनर्जी से बिजली का उत्पादन अधिक से अधिक कर पाएंगे। तो वर्तमान में आज तो हमें बिजली चाहिए, आज बिजली चाहिए तो आज के आज हमें कोयला चाहिए। तो इसलिए भारत सरकार कोयला का आयात कर रहा है ताकि बिजली के उत्पादन को प्रभावित न होने दिया जाए। चालू वित्त वर्ष में 3 गुना इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहन की बिक्री का उम्मीद। देखिए जिस तरह से पेट्रोल और डीजल के कॉस्ट बढ़े हैं उस तरह उसके बाद जो है मैं देख रहा हूँ कि कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक वाहन के जो है बिक्री काफ़ी बढ़ गई है। बिहार में भी मैं देखता हूँ, पटना में मैं देखता हूँ, काफ़ी मात्रा में इलेक्ट्रिक वाहन की बिक्री बढ़ी है। और नॉर्मली अगर आप आज लेने जाएंगे तो आपको 2 महीने के बाद गाड़ी मिलेगा, इस तरह का सिचुएशन है। उसका एक रीज़न ये है कि पेट्रोल की कीमत बढ़ रही है और पेट्रोल की कीमत बढ़ रही है और इलेक्ट्रिसिटी की अब उस मात्रा में कीमत नहीं बढ़ती है। और वैसे भी मान लीजिए कि 50 से 60 किलोमीटर अगर आप जाएंगे इलेक्ट किसी स्कूटी में मान लीजिए जाते हैं, 60 या मान लीजिए 70 किलोमीटर आप जाते हैं, 70 किलोमीटर अगर आप जाते हैं तो उसमें आपको लगभग 2 लीटर के आसपास तेल खर्च हो जाएगा। तो मान लीजिए कि 200 रुपये आपको वहाँ पे खर्च हो जाएगा। और इलेक्ट्रिक वाहन में अगर वहीं पे जाएंगे 70 किलोमीटर तो मान लीजिए कि 2 से 3 यूनिट बिजली खर्च होगा। 2 से 3 यूनिट बिजली खर्च होगा मतलब मान लीजिए कि 20 से 25 रुपये आपको पड़ेगा। तो ऐसे आपको लगभग 200 रुपये पड़ता था और इलेक्ट्रिक वाहन यूज कीजिएगा तो आपको 20 रुपये के आसपास खर्च होगा। तो इसलिए लोग काफ़ी ज़्यादा इस पर अभी इलेक्ट्रिक वाहन पे फोकस कर रहे हैं। श्रीलंका सरकार ने ख़त्म किया आपातकाल और साथ ही साथ यहाँ ने भारत ने फिर 40,000 टन डीजल की आपूर्ति किया है। तो भारत जो भी डेवलपमेंट कर रहा है श्रीलंका में उस पर आपकी पैनी नज़र होनी चाहिए। बाकी यहाँ पे दो पार्ट इंपॉर्टेंट है, दो न्यूज़ और इम्पॉर्टेंट है। एक तो रूस पूरे वर्ष सरमत आईसीबीएम का परीक्षण करेगा। देखिए आईसीबीएम क्या होता है, आईसीबीएम मिसाइल का एक पार्ट होता है, उसको बोलते हैं इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। देखिए जब एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट पे मिसाइल पहुंच जाए, इतना डिस्टेंस कवर कर जाए, तो उसे कहा जाता है इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल।
जैसे मान लीजिए कि एशिया है, अगर हम ऐसा मिसाइल बना लें जो यूरोप को टच कर सकता है या यूरोप पे हम मिसाइल को दाग सकते हैं, तो उसे कहा जाता है intercontinental ballistic missile system, ICBM कहा जाता है। इंपॉर्टेंट ये भी डेवलपमेंट हुआ है कि श्रीलंका में मॉरिसन मॉरिसन अब हार गए हैं, एल्बेनीज एल्बेनीज श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री होंगे। और श्रीलंका का क्या भारत के साथ क्या संबंध रहेगा, अब देखने वाली बात होगी। मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री कोई भी हो श्रीलंका का, भारत ने श्रीलंका से एफटीए साइन कर लिया और एक अच्छा रिलेशन एल्बेनीज के साथ भी भारत के होंगे। एक बार पढ़िएगा तो आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा, चूँकि थॉमस कप पहली बार भारत ने जीता है और उन जीत का श्रेय इन्हें भी दिया जाता है। ये भी खिलाड़ी थे, काफ़ी महत्वपूर्ण खिलाड़ी हैं, इनके बारे में कुछ कोटेशन है तो पढ़ लीजिएगा। देखिए आज ही के दिन एवरेस्ट पे हमारे देश की पहली महिला जो एवरेस्ट पे चढ़ी थी, बछेंद्री पाल, वो चढ़ी थी। और आधुनिक आज ही के दिन आधुनिक भारत के जनक राजा राम मोहन राय का जन्मदिन जन्म दिवस है। उनका जन्म हुआ था 1772 में, 1772 में। चलिए वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.